Hello everyone, I am Meenakshi Sharma. Welcome to our YouTube channel Hp Amit Education. Hp Amit Education जो कि आपको प्रोवाइड करवाता है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम से related informative and helpful videos. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो जिसमें कि हम जो है वो आज हिंदी व्याकरण से इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे इन डिटेल, ठीक है। जो कि आपका टॉपिक है क्रिया से, कि क्रिया जो है वो आपकी क्या होती है। बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो इसी टॉपिक से आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जो है इसी टॉपिक को डिटेल में जानेंगे, समझेंगे। क्रिया क्या होती है, तो जिस शब्द से किसी काम का होना या करना समझा जाए उसे क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। अर्थात क्रिया का अर्थ होता है काम होता है, यानी कि किसी भी कर्म का होना, काम का होना करना पाया जाता है। जैसे खाना, पीना, जाना, ये क्या आपकी क्रिया, वर्ब, ठीक है। तो व्याकरण में वर्णों का एक महत्वपूर्ण भाग होता है और ये वर्ण जो है वो भाषा में क्रिया या कार्य को प्रकट करता है। क्रिया जो है वो वर्ण में, वर्ण भाषा में क्रिया या कार्य को प्रकट करता है। तो क्रिया वर्ण किसी कार्य, संगठन, घटना या स्थिति को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होता है। क्रिया वर्ण किसी क्रिया के आदि, मध्य या अंत में होता है और वाक्य का क्रिया के संदर्भ को जो है वो स्पष्ट करता है। अब इसमें आती है एक धातु भी आती है, ठीक है। तो क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। यानी कि क्रिया का जो मूल रूप होता है उसे हम क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। अर्थात शब्द, जिस शब्द से क्रियापद का निर्माण हो उसे हम क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। अतः कहा जा सकता है कि क्रिया के सभी रूपों में धातु उपस्थित रहती है। जैसे चलना क्रिया में कौन सी धातु आपकी, चल धातु, चल धातु से चलना है। पढ़ना क्रिया में क्या धातु आपकी, पढ़ धातु है। प्राय धातु में ना प्रत्यय जोड़ने से क्रिया का निर्माण होता है। तो क्रिया का मूल धातु है। धातु क्रिया पद के उस अंश को हम कहते हैं जो कि क्रिया के प्राय सभी रूपों में पाया जाता है। तात्पर्य है कि जिन मूल अक्षरों से क्रियाएं बनती हैं उन्हें हम धातु कहते हैं। तो धातु जो है वो आपकी कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी, मूल धातु और यौगिक धातु। इसे क्रिया रूढ़ धातु क्रिया भी बोलते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। मूल धातु, मूल धातु क्या होती है? वह धातु जो किसी दूसरे पर निर्भर नहीं होती, यानी अपने अर्थ के लिए दूसरे पर डिपेंड नहीं होती है, अर्थात जो स्वतंत्र होती है वह मूल धातु कहलाती है। जैसे जा, खा, पढ़, चल, ठीक है। तो ये अपने अर्थ के लिए किसी पे डिपेंड नहीं है, तो ये मूल धातु है आपकी।
फिर आती है यौगिक धातु क्रिया भी बोलते हैं। तो ये धातु क्या होती है कि किस यौगिक यानी योग से बनने वाली। तो यह धातु किसी मूल धातु में संज्ञा या विशेषण में प्रत्यय लगाकर बनाई जाती है, अर्थात ये धातु स्वतंत्र नहीं होती है। जैसे चलना से चला, पढ़ना से पढ़ा बना, बनता है। यौगिक धातु की रचना अब हम जानेंगे कि कैसे होती है। तो धातु में प्रत्यय लगाने से सकर्मक और प्रेरणार्थक धातुएं बनती हैं। तो कई धातुओं को संयुक्त करने से संयुक्त धातु बनती है और संज्ञा या विशेषण से हमारी कौन बनती है? नाम धातु बनती है। तो यौगिक धातु जो है वो आपकी चार प्रकार की होती है। कौन कौन सी पता होना चाहिए आपको? प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त यौगिक क्रिया, नाम धातु क्रिया, अनुकरणात्मक क्रिया। आइए सबसे पहले हम जानते हैं प्रेरणार्थक क्रिया धातु के बारे में। तो वह क्रिया जिसके द्वारा यह पता चलता है कि कर्ता स्वयं ना काम करके किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करता हो। ठीक है, प्रेरणार्थक यानी प्रेरित करना, अर्थात कर्ता जो है वो स्वयं काम नहीं करेगा बल्कि उस कार्य को करने के लिए किसी दूसरे को प्रेरित करता है, उस क्रिया करने के लिए वो प्रेरणार्थक क्रिया धातु कहलाती है। जैसे देखो, मोहन ने सोहन को जगाया, यहाँ पर सोहन मोहन की प्रेरणा से जागा है। इस प्रकार प्राय सभी धातुओं के दो दो प्रेरणार्थक रूप होते हैं। प्रथम वह धातु में आ लगता हो, जैसे कर से करा, सुन से सुना। दूसरा होता है द्वितीय वह जिस धातु में वा लगता है, जैसे सुन से सुनवा, कर से करवा, हट से हटवा। तो देखो मूल धातु है और ये आपकी प्रेरणार्थक क्रिया है एक साइड पे, ठीक है। तो जैसे मूल धातु उठ है तो उठ से मैं ना लग गया प्रत्यय तो उठना, पी से पीना। तो इसी तरह जो है प्रेरणार्थ में क्या बनेगा, उठ से उठना तो उठाना, उठवाना, पीना, पिलाना, पिलवाना, करना, कराना, करवाना, सोना, सुलाना, सुलवाना, खाना, खिलाना, खिलवाना। अब इसके बाद है यौगिक संयुक्त क्रिया धातु। तो ये क्या होती है, दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से जिस क्रिया का निर्माण होता है वह यौगिक संयुक्त क्रिया धातु कहलाती है। संयुक्त यानी दो से अधिक, तो रोना, धोना, उठना, बैठना, चलना, फिरना, दो से बनी है, रोना, धोना, उठना, बैठना, चलना, फिरना। फिर आती है नाम धातु क्रिया। तो वह धातु जो संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण की सहायता से बनती है वह नाम धातु कहलाती है। जैसे बात से बतियाना, अपना से अपनाना, गरम से गरमाना।
अनुकरणात्मक क्रियाएं क्या होती हैं? तो वह वास्तविक या कल्पित ध्वनि जिसे क्रियाओं के रूप में अपना लिया जाता है उसे अनुकरणात्मक क्रिया कहते हैं। जैसे खटखट से खटखटाना, तो कल्पित ध्वनि है ना आपकी, थप थप से थपथपाना, एक वास्तविक ध्वनि, ठीक है, उसका जो है जिसे क्रिया के रूप में अपना लिया जाता है। जैसे थप थप आपकी वास्तविक ध्वनि है, इससे आपकी क्रिया बन जाएगी थपथपाना, ठीक है। आगे देखो क्रिया के, अब मेन की क्रिया के भेद, तो क्रिया के मुख्य दो भेद आप जानते हैं, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया क्या होती है? तो वैसी क्रिया जिसके साथ कर्म से होती है या कर्म होने की संभावना होती है तथा जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। सकर्म यानी कर्म के सहित जो होगी, जैसे राम आम खाता है तो इसमें क्या है, इसमें खाना क्रिया के साथ क्या है, आम जो है वो कर्म है। मोहन पढ़ता है तो यहाँ पढ़ना क्रिया के साथ पुस्तक कर्म की संभावना बनती है, तो ये आपकी क्या है, सकर्मक क्रिया है। अकर्मक यानी कि अकर्मक, कर्म के बिना, तो वैसी क्रिया जिसके साथ कोई कर्म ना हो तथा क्रिया का फल कर्म, कर्म पर नहीं बल्कि कर्ता पर पड़ता है उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राम हंसता है तो इस वाक्य में कर्म का अभाव है, क्रिया का फल कर्ता यानी राम पर पड़ रहा है। तो क्रिया को पहचानने का नियम क्या रहता है, ध्यान से देखिए कि क्रिया की पहचान के लिए क्या और किसको से प्रश्न करने पर अगर उत्तर मिलता है तो समझना चाहिए कि क्रिया सकर्मक है, और अगर आपको क्या और किसका प्रश्न करने पर कोई उत्तर नहीं मिलता है तो आपको समझ लेना चाहिए कि क्रिया क्या है आपकी, अकर्मक है। जैसे यहाँ पर देखो, राम सेब खाता है, तो इस वाक्य में प्रश्न करने पर कि राम क्या खाता है तो उत्तर मिलता है सेब, तो खाना क्या है आपकी सकर्मक क्रिया हो गई, ठीक है। सीता सोई है, तो इस वाक्य में प्रश्न करने पर कि सीता क्या सोई है तो उत्तर कुछ नहीं है कि क्या सोई है, तो सीता किसको सोई है इसका भी कुछ उत्तर नहीं है, तो ये क्या हुई आपकी सोना क्या हो गई क्रिया, अकर्मक क्रिया हो गई। क्रिया के अन्य भेद की बात करें यहाँ पर तो इसकी सहायक क्रिया, वह क्रिया जो मुख्य क्रिया के साथ प्रयुक्त होकर वाक्य के अर्थ को स्पष्ट और पूर्ण करने में सहायता प्रदान करती है, यानी कि आपकी हेल्पिंग वर्ब, इसे कहते हैं सहायक क्रिया। जैसे मैं बाजार जाता हूँ तो यहाँ जाना जो है वो आपकी मुख्य क्रिया है, मेन वर्ब है, लेकिन हूँ क्या आपकी सहायक क्रिया, जैसे is M R was were होती है आपकी, ठीक है। फिर आती है पूर्वकालिक क्रिया, तो वह क्रिया जिसके द्वारा कर्ता क्रिया को समाप्त कर दूसरी क्रिया को प्रारंभ करता है वह पूर्वकालिक क्रिया होती है। तो पहली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया जो है वो कहा जाता है। देखो एग्जाम्पल जैसे श्याम भोजन करके सो गया, तो यहाँ भोजन करके क्या है पूर्वकालिक क्रिया ना, उसके बाद दूसरी क्रिया क्या हुई उसकी, सो जाने की संपन्न करी, ठीक है।
अब इसके बाद होती है आपकी नामबोधक क्रिया। तो वह क्रिया जो संज्ञा या विशेषण के साथ जुड़ने से बनती है वह नामबोधक क्रिया कहलाती है। जैसे कि देखो संज्ञा और क्रिया, लाठी और क्रिया मारना, तो नामबोधक क्रिया क्या बनेगी? लाठी मारना। पानी और खोलना, तो पानी खोलना विशेषण क्रिया, ठीक है। और नामबोधक क्रिया में कैसे बनते हैं? तो जैसे विशेषण दुखी होना, तो आपकी बन जाएगी इसमें दुखी होना। फिर आती है अनेकार्थक क्रियाएं। वैसी क्रियाएं जिसका प्रयोग अनेक अर्थों में किया जाता हो वे अनेकार्थक क्रियाएं कहलाती हैं। जैसे खाना क्रिया के अनेक अर्थ होते हैं, वह भात खाता है, वह मार खाता है, राम दूसरों की कमाई खाता है, लोहे को जंग खाती है, वह घूस खाता है, तो इत्यादि। ये क्या है? अनेक अर्थ में जो है वो खाने का ही प्रयोग शब्द का किया गया क्रिया का, लेकिन इसके अर्थ क्या हैं? बहुत हैं, ठीक है। और इन्हीं टॉपिक्स को और भी एग्जाम्पल्स के साथ बड़ी डिटेल से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारी जो है अलग प्लेटफॉर्म पर जो है लाइव क्लासेस के बैचेस चलते हैं। तो आप जो है सिंपली हमारी स्क्रीन पर यहाँ पर आपको व्हाट्सअप नंबर विजिबल हो रहा है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। और हमारे जो है वो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के बैचेस चलते हैं, तो आप उनमें एनरोल होके जो है अपनी अच्छी तैयारी घर बैठे जो है कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। और अगर और आप यहाँ पर बता भी सकते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो, आपको हमारी ये कोशिश जो है वो कैसी लगी, ठीक है। कमेंट सेक्शन में अपनी वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट करें तो please subscribe the channel, hit the like button and press the bell icon for latest videos notification. मिलते हैं अब आपसे इसके नेक्स्ट पार्ट, इसके नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.